नमस्कार, आप देख रहे हैं VDTV bharat, मैं हूं अनुजा। कांग्रेस महासचिव दिग्विजय सिंह के आर्टिकल 370 को लेकर सामने आए Audio पर विवाद बढ़ गया है। बीजेपी ने राहुल गांधी से कांग्रेस का रुख साफ करने की मांग की है। बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि पाकिस्तान और कांग्रेस के विचार एक जैसे हैं और दिग्विजय सिंह देश के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। संबित ने राहुल गांधी के लिए सरगना जैसे शब्द का इस्तेमाल किया है। वहीं अब इस मामले पर दिग्विजय सिंह की सफाई भी आ गई है। दिग्विजय सिंह ने सफाई में कहा कि अनपढ़ लोगों की जमात को शैल और कंसीडर में फर्क नहीं पता। उन्होंने चीन के साथ भी कांग्रेस का कनेक्शन होने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि जब डोकलाम का स्टैंड ऑफ हुआ था तो पूरा ये तथाकथित गांधी का कुनबा, प्रियंका जी, राहुल जी, वाड्रा जी और ये सब जी, वो सारे के सारे चाइनीज कैंट के नीचे मिले थे। पहले तो मना कर रहे थे, पर बाद में जब फोटो आ गया तो हाथ खड़े करके मना किया कि हाँ हम वहीं थे। उन्होंने कहा कि बीजेपी मांग करती है कि दिग्विजय सिंह के बयान पर सोनिया गांधी और राहुल गांधी क्या सोचते हैं, ये कांग्रेस की राय है या नहीं, इसकी सच्चाई राहुल देश के सामने रखें।